नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। कोरोना वायरस यानी कोविड-19 ने पूरी दुनिया में तबाही मचा रखी है। लगभग 200 देश इसके शिकार हो चुके हैं। इसके बावजूद अभी तक ये सवाल अनुत्तरित है कि आखिरकार ये फैला कैसे। आउटब्रेक तो ये चाइना में हुआ, वुहान में, बट ये आया कैसे मनुष्य में, इसको लेकर के अभी भी बहस चल रही है। पहले खबर आई थी कि चमगादड़ और उसके बाद सांप और फिर मनुष्य में आई, क्योंकि चाइना में इस तरीके के जीवों को खूब खाया जाता है। वैसे भी वुहान में जो सी फूड मार्केट है वहाँ पे जो है बाकायदे ये सब बिकता है और लोग उसे चाव से खाते हैं। लेकिन अब जो खबरें आ रही है उन खबरों के मुताबिक आधी बातें इसमें की साबित हो रही है, आधी बातें दूसरी तरफ डाइवर्ट हो रही है। और वो ये बात आ रही है कि इसमें कहीं कोई दो राय नहीं कि जो इसका जो आया, इसका आप कह सकते हैं जीन्स या वायरस जो ट्रांसफर हुआ वो हुआ चमगादड़ से ही। तो ये अनुमान लगाया जा रहा है, रिसर्च अभी हो रहा है कि चमगादड़ ने कहीं बीट किया, लीड किया और जो पेंगोलिन नाम का एक जीव है उसने जो है उसको सूंघा और फिर उसको पेंगोलिन को चाइना में बहुत खाया जाता है, उसको खाया गया और उससे जो है ट्रांसफर हुआ। क्योंकि रिसर्च में ये बात आ गई है कि इसके पेंगोलिन के और वायरस के जीनोम में काफ़ी समानता है। अब आखिरकार पेंगोलिन क्या वहाँ पे खाया जा सकता है, क्या चमगादड़ खाया जा सकता है? तो वैसे तो ये बैन है और पूरी दुनिया में बैन है, बट ये माना जा रहा है कि पेंगोलिन ने कहीं ना कहीं जो उसका अवैध शिकार होता है और लोग खाते हैं उसी का ये नतीजा हुआ है। जनवरी 2019 में हांगकांग में 9 टन पेंगोलिन स्केल्स जब्त किए गए थे और 14,000 पेंगोलिन को मारा गया होगा ऐसा अंदाजा है। मलेशिया में 33 टन पेंगोलिन का मांस बरामद किया गया था और सिंगापुर में 14 टन पेंगोलिन स्केल्स जब्त किए गए थे। Wild life advocacy group Wild Aid की 2016 की एक रिपोर्ट है जिसके मुताबिक पिछले एक दशक में इंसानों ने करीब 10 लाख पेंगोलियंस का शिकार किया, जिसमें से ज़्यादातर अवैध वन जीव तस्करी का हाथ है। पिछले साल चीनी पेंगोलिन को चीन में फंक्शनल एक्सटिंक्शन इकोसिस्टम की निष्क्रिय श्रेणी में डाल दिया गया था और 2 दशकों में मलय ने पेंगोलिन की आबादी में भी 80% की कमी आई है, यानी कि धीरे धीरे ये बहुत ज़्यादा घटता गया है और इसकी संख्या जो है यहाँ फिलिपिनो और भारतीय पेंगोलिन की संख्या भी 50% कम हुई है। तो अंदाज़ा लगाइए कि एक तरफ 80%, दूसरी तरफ 50% और इसकी डिमांड इतनी है कि $300 लगभग एक पेंगोलिन 23,000 रुपये का पड़ता है। इसके अलावा इसका दवाइयों में भी इस्तेमाल होता है। चाइनीज मानते हैं कि स्किन की चमक में और भी कई इलाजों में इसका इस्तेमाल किया जाता है, तो इसलिए भी इसको खाते हैं। तो जो साइंटिस्ट चाहे चाइना के हों चाहे बाहर के एक्सपर्ट्स हों, वो जो किसी नतीजे पे पहुंचते हुए से दिख रहे हैं। वो यही मान रहे हैं कि पहले चमगादड़, अब सांप बीच में आ रहा था, अब सांप का नाम नहीं लिया जा रहा है, और चमगादड़ के ने जो लीव किया उसको जो है पेंगोलिन ने जो सूंघा, उससे जो वायरस ट्रांसफ़र हुआ और पेंगोलिन से फिर इसे ह्यूमन बीइंग में आया, और इसे पेंगोलिन का ह्यूमन बीइंग से बदला भी माना जा रहा है कि जो चीज़ ऑलरेडी बैन है, चाइना में भी बैन है, अब तो सी फूड भी बैन कर दिया गया है, उसको जब आप जो है चोरी छुप के तरीके से या अवैध तरीके से खाएंगे तो उसका नतीजा यही होगा। एक बात मैं और बता दूं कि ये बात बहुत पहले से कही जाती रही है और चाइना भी समय समय पर इस पर बैन लगाता रहा है कि जब तक ये सब बंद नहीं होगा तब तक ऐसे वायरसों का फैलना नहीं रोका जा सकता। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।